Welcome to Swastik tutorials. आज का जो वीडियो है ये ट्वेल्थ क्लास के वैसे स्टूडेंट्स के लिए है जो Bihar board की परीक्षा 2022 में देने जा रहे हैं। उनके पास अब ज़्यादा समय नहीं बच गया है। तीन फरवरी को केमिस्ट्री की परीक्षा है। आपकी तैयारी लगभग पूरी हो चुकी होगी। फिर भी ये जो है सो मेरा वीडियो एक last minute revision Bihar board 2022 की परीक्षा के लिए, बारहवीं की परीक्षा के लिए ये मैंने एक सोचा कि लास्ट मिनट रिवीजन कैसे कर ले, तो उसके लिए तो सबसे पहला काम क्या करना है कि आपने जो नोट्स लिखा हुआ है, कोई किताब नहीं, जो कॉपी आपने लिखा हुआ है या फिर जो पेपर पे आपने नोट्स लिखा हुआ है उसको आप अपने पास रखेंगे। और यहाँ पर हम आपको हर चैप्टर से रिलेटेड जो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होगा, जो कि एकदम से आपको याद होना चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि वो टॉपिक परीक्षा में बार बार आया हुआ हो, लेकिन एक बार आपको एक बार देख लेना होगा। तो सबसे पहले चैप्टर हम लोग स्टार्ट करते हैं फिजिकल केमिस्ट्री का। फिजिकल केमिस्ट्री का पहला चैप्टर है सॉलिड स्टेट। सॉलिड स्टेट में आपको सबसे पहले एमॉर्फस सॉलिड, क्रिस्टलाइन सॉलिड का डिफरेंस और उसके एग्जाम्पल्स याद कर लेने होंगे। फिर उसके बाद मॉलिक्यूलर सॉलिड और कोवेलेंट सॉलिड का एग्जाम्पल देख लेना होगा। फिर हम लोगों के पास आता है क्यूब का classification, simple cube, body centred cube, face centred cube. तो उसमें रेडियस और एज लेंथ के बीच का जो रिलेशन होता है वो रिलेशन आपको एक बार देख लेना होगा। फिर डेंसिटी का formula, density equals to Z M by N A cube, वो फार्मूला देख लेना होगा। और फिर जो पांच मैग्नेटिक बिहेवियर होता है, diamagnetic, paramagnetic, ferromagnetic, anti ferromagnetic, ferrimagnetic, वो सारा का एग्जाम्पल आपको ध्यान में रखना होगा। सेमीकंडक्टर थोड़ा सा आप पढ़ लेंगे, पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर किस चीज़ में किसको डोप करने से बनता है वो चीज़। अब डिफेक्ट्स के बारे में आपसे स्कॉटी डिफेक्ट और फ्रैंकल डिफेक्ट मेनली पूछा जाता है। एक दो वर्ड उसमें और जोड़ लेंगे आप, एफ सेंटर के बारे में पढ़ लेंगे और जिंक ऑक्साइड का कलर वाइट क्यों होता है, ये वाला जो रीज़न है ये आप पता कर लेंगे सॉलिड स्टेट में इतना। सॉल्यूशन चैप्टर दूसरा हम लोगों के पास आता है। सॉल्यूशन चैप्टर में कंसंट्रेशन में मोलैरिटी, मोलैलिटी, इन दोनों का डिफरेंस, डेफिनेशन ये पढ़ लेंगे। हेनरी लॉ थोड़ा सा पढ़ लेंगे, एप्लीकेशन हेनरी लॉ का पढ़ लेंगे। कोल्ड ड्रिंक्स में होता है और स्कूबा डाइवर्स यूज़ करते हैं, हीलियम, ये सारा एग्जाम्पल। रॉल्स लॉ पढ़ लेना है। रॉल्स लॉ में आपको पॉजिटिव डेविएशन, नेगेटिव डेविएशन पढ़ लेना है। दोनों सॉल्यूशन का एग्जाम्पल, एजियोट्रॉपिक मिक्सचर, दोनों सॉल्यूशन का एजियोट्रॉपिक का जो दो, दो टाइप होता है, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप और मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, इन दोनों का एग्जाम्पल। फिर चार तरह का जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होता है उसके बारे में, osmotic pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point, relative lowering of vapour pressure. फिर हम लोगों को स्पेशली ऑस्मोटिक प्रेशर के बारे में ज़्यादा पढ़ना है, ऑस्मोसिस के बारे में पढ़ना है, रिवर्स ऑस्मोसिस आपको ध्यान में रखना है और सबका डेफिनेशन जो जितना कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है चारों का डेफिनेशन पढ़ लेंगे।
वांट हॉफ फैक्टर वगैरह से उतना सवाल नहीं रहता है। फिर हम लोगों के पास है तीसरा चैप्टर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है फैराडे लॉ। फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ दोनों आप पढ़ लेंगे, दोनों पे बेस्ड एक दो न्यूमेरिकल देख लेंगे। कोलरॉस लॉ भी है, कोलरॉस लॉ भी पढ़ लेंगे, बट कोलरॉस लॉ से Bihar board में उतना सवाल नहीं आता, ऑब्जेक्टिव में कभी आपको दिख सकता है। फिर हम लोगों के पास बैटरी आता है। तो बैटरी में आप शुरू से गैल्वेनिक सेल से आप E naught calculation, standard reduction potential का डेफिनेशन पूछता है उसमें। फिर आपके पास जो है सो सॉल्ट ब्रिज का फंक्शन पूछता है, नर्स्ट इक्वेशन आता है, नर्स्ट इक्वेशन पे एक दो न्यूमेरिकल आप बना लेंगे, गिब्स फ्री एनर्जी का रिलेशन पढ़ लेंगे, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वाला रिलेशन पढ़ लेंगे। उसके बाद आता है products of electrolysis. Products of electrolysis में aqueous solution of sodium chloride का इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे तो क्या बनेगा, ये विशेष करके आप पढ़ लेंगे। फिर हम लोग के पास थोड़ा सा फ्यूल सेल के बारे में आएगा, लीड स्टोरेज बैटरी के बारे में आएगा, कोरोजन, कोरोजन के बारे में थोड़ा सा आप पढ़ लेंगे कि कोरोजन को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो ये था हम लोगों के पास उसमें। और उसमें जो कोलरॉस लॉ है उसमें जो कंडक्टिविटी के बारे में बात करते हैं तो डेफिनेशन कि आपका लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी का डेफिनेशन, मोलर कंडक्टिविटी का डेफिनेशन, फिर फैराडे लॉ में आप पढ़ेंगे तो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट आएगा उसका डेफिनेशन, ये सब छोटा छोटा डेफिनेशन आप याद कर लेंगे। केमिकल काइनेटिक्स में फर्स्ट ऑर्डर पे सारा ध्यान आपका रहना चाहिए। फर्स्ट ऑर्डर का जो हाफ लाइफ का फॉर्मूला है वो होना, होना चाहिए। फर्स्ट लॉ के लिए जो इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन का डेरिवेशन है वो ध्यान में रहना चाहिए। टेम्परेचर डिपेंडेंस उतना नहीं पूछा जाता है। कैटलिस्ट, कैटलिस्ट का definition, activation energy, threshold energy, इन दोनों का डेफिनेशन, ऑर्डर एंड मॉलिक्यूलरिटी में डिफरेंस, फिर रेट कांस्टेंट किसको कहते हैं ये चीज़, और कुछ एग्जाम्पल, जीरो ऑर्डर का कुछ एग्जाम्पल, फर्स्ट ऑर्डर का कुछ एग्जाम्पल आपको याद कर लेना होगा। पांचवा चैप्टर जो फिजिकल केमिस्ट्री का है that is surface chemistry. तो सरफेस केमिस्ट्री में आपको कुछ डिफरेंसेस याद रखने होंगे, जैसे कि फिजिकल एड्जॉर्प्शन और केमिकल एड्जॉर्प्शन दोनों में डिफरेंस। कोलाइडल सॉल्यूशन में फिर जो आपके पास दो टाइप का कोलाइडल सॉल्यूशन है, लायोफिलिक कोलाइड और लायोफोबिक कोलाइड, इसको। फिर उसके बाद हम लोगों के पास आता है हेट्रोजेनियस कैटलाइसिस, होमोजेनियस कैटलाइसिस, इसमें जो डिफरेंस होगा ये सब, और छोटा-छोटा डेफिनेशन सब, या और छोटा-छोटा जो ब्राउनियन मूवमेंट, कोलाइडल सॉल्यूशन का जो प्रॉपर्टीज़ है, टिंडल इफेक्ट, फिर इमल्सन, इमल्सन का क्लासिफिकेशन, इमल्सन का टाइप, ये सारा कुछ आप पढ़ लेंगे। तो ये पूरी तैयारी आपकी हो जाएगी फिजिकल केमिस्ट्री की। इसके बाद हम लोग देखें इनऑर्गेनिक। इनऑर्गेनिक से जो चैप्टर सिक्स है और चैप्टर सेवन है। चैप्टर सिक्स है आपके पास एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल, मेटलर्जी, उससे एक लॉन्ग आंसर आता है। तीन एलिमेंट ध्यान में रखना है, एल्यूमिनियम, आयरन <clears throat> और जिंक। कॉपर का सिर्फ और पूछा जाता है। और इधर पी ब्लॉक में कंपाउंड्स जैसे कि हम लोगों को H N O three Ammonia, H two S O four और क्लोरीन। ये चार चीज़ों का प्रिपरेशन का जो मेथड है, जैसे एच एन ओ थ्री का ओस्टवाल्ड प्रोसेस, अमोनिया का Haber's process, H two S O four का <coughs> कॉन्टैक्ट प्रोसेस और क्लोरीन का डिकन्स प्रोसेस। चारों का प्रिपरेशन का मेथड और चारों का जो है सो फिजिकल प्रॉपर्टीज़, केमिकल प्रॉपर्टीज़ आप पढ़ लेंगे। और जितना स्ट्रक्चर आपके एनसीईआरटी में बनाया हुआ है, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन पेयर रिपल्सन थ्योरी पे होता है, वो सारा स्ट्रक्चर और रीजन बेस्ड क्वेश्चन, जितना रीजन बेस्ड क्वेश्चन हो सकता है वो सारा रीजन बेस्ड क्वेश्चन आप कर लेंगे, इसकी तैयारी हो जाएगी। डी ब्लॉक से एक दो रीजन बेस्ड क्वेश्चन ही पूछा जाता है और मेनली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप याद रखेंगे। लैंथेनाइड्स, एक्टिनाइड्स के बारे में थोड़ा सा नाम याद रखेंगे कि लैंथेनाइड्स, एक्टिनाइड्स का नाम क्या होता है, पीरियोडिक टेबल में उन सबों का पोजीशन याद रखेंगे, बस हो जाएगा। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड थोड़ा सा आपको जो है सो तीन चार चीज़ है, <clears throat> IUPAC nomenclature, effective atomic number, oxidation number और उसका जरा सा वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में कि कौन सा एग्जाम्पल जो है सो किस तरह का हाइब्रिडाइजेशन शो करता है। जैसे निकल का कार्बोनाइल है, निकल का साइनाइड वाला कंपाउंड है, निकल का क्लोराइड वाला कंपाउंड है, या फिर iron F C N six four minus है, इन सबों का हाइब्रिडाइजेशन कितना होगा, क्या होगा, ये सब आपको देख लेना होगा। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रिवीजन के लिए सबसे अच्छा होगा कि आप कॉन्सेप्ट बेस्ड तैयारी करें। कॉन्सेप्ट बेस्ड करने का मतलब जितना नेम रिएक्शन है एक बार पढ़ लीजिए, जितना टेस्ट है एक बार पढ़ लीजिए। फिर उसके बाद आपके पास आता है नोमेनक्लेचर, तो हर फैमिली का नोमेनक्लेचर पढ़ लीजिए। ट्वेल्थ क्लास में आप हैं लेकिन एलेवेंथ क्लास का भी नोमेनक्लेचर का वीडियो हम अपलोड कर रहे हैं, तो उसका नोमेनक्लेचर आप एलेवेंथ वाला जो क्लास का नोमेनक्लेचर है उसको देख लेंगे तो भी आपका रिवीजन हो जाएगा। और फिर तीन चैप्टर लास्ट में आता है, biomolecule, polymer, chemistry in everyday life. छोटा छोटा क्वेश्चन उस तीनों से आता है। बायोमोलिक्यूल से तो कभी कभी लॉन्ग आंसर आता है, कार्बोहाइड्रेट का क्लासिफिकेशन। और अगर इंडिविजुअल आप मेरा ऑर्गेनिक का, फिर लॉन्ग आंसर का, इन सब का वीडियो नहीं देखे हैं अभी तक, तो उसको देख लीजिए, उससे जो है सो आपका बहुत फ़ायदा हो जाएगा। उन सारे वीडियोस का जो 2022 की परीक्षा के लिए हम इस बार बनाए हैं, उन सबों का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो I hope कि आपकी तैयारी में जितना प्रिपरेशन में जितना हेल्प हो सके जो है सो आप हम कर रहे हैं। और अब जो है सो लास्ट मिनट है, तो लास्ट मिनट रिवीजन के लिए और ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं लेना है। बहुत सारा टॉपिक जो आपने नहीं पढ़ा है छोड़ दीजिए, उसकी चिंता मत कीजिए। जो आपने पढ़ा है वही रिवाइज़ करते रहिए, उसी से आपका फ़ायदा होने वाला है। अब कुछ नया करने से कन्फ्यूजन ही बढ़ेगा, कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। और परीक्षा से पहले कई बार होता है कि कैसे आप देखते होंगे कि अचानक से लाइट, बहुत ज़्यादा लाइट आपके सामने आ जाता है तो अंधेरा हो जाता है, आगे आप कुछ देख नहीं पाते हैं। तो कई बार तेज़ बच्चे होते हैं, सब कुछ पढ़ा हुआ रहता है, फिर भी परीक्षा के समय उनको लगते रहता है कुछ समय पहले तक कि कुछ नहीं आता है। तो वो वैसे ही बहुत ज़्यादा रोशनी वाली स्थिति है, बहुत ज़्यादा आ रहा है, इस वजह से आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा। उसमें टेंशन नहीं लेना है। परीक्षा हॉल में आप जाएंगे, क्वेश्चन पेपर सामने आएगा, सारे सवालों के जवाब दिमाग में फिट हो जाएंगे, सामने आ जाएंगे, और जो नहीं आएगा परीक्षा में वो आपके दिमाग से साइड में रहेगा, तो उसकी चिंता नहीं करनी है। आप तैयारी अच्छे से किए हुए हैं, जो रिवीजन करना है बस वही करते रहिए, नया चीज़ कुछ नहीं पढ़ना है।
ठीक है, ऑल the best.